आज का ये वीडियो क्लास इलेवेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए होने वाला है और आज के इस वीडियो में हम जो है हिंदी का चैप्टर टू करने वाले हैं, ठीक है। दोपहर का भोजन चैप्टर का नाम है आपका। इससे भी हमने जो है कुछ MCQ Question निकाले थर्टी प्लस। इससे पहले हमने चैप्टर वन किया था ईदगाह, अगर आपने नहीं देखा हो तो वो भी देख सकते हैं, आपको चैनल पे जो है मिल जाएगा। साथ ही मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा नई हिंदी की क्लास इलेवेंथ की, ठीक है, तो उसमें आपको मिल जाएगा। आज जो हम करने वाले दोपहर का भोजन, इसकी स्टोरी आपने ज़रूर पढ़ी होगी। इसमें एक परिवार के बारे में है जो कि एक गरीबी में एक परिवार होता है, जो एक पति पत्नी होते हैं और उसके तीन बच्चे होते हैं, ठीक है। उसके बारे में ये स्टोरी है और इसी स्टोरी से जो है चैप्टर निकल, इसमें से जो भी MCQ निकाले हमने इसमें निकाले हैं, ठीक है। चैप्टर नहीं पढ़ा एक बार तो एक बार आपको समरी ज़रूर पढ़ लेनी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोपहर का भोजन चैप्टर का नाम है। इस जो भी इम्पोर्टेंट MCQ निकलेंगे वो निकालते हैं हम। दोपहर का भोजन, इससे हमने जो है सबसे पहला क्वेश्चन निकाला है कि दोपहर का जो भोजन पाठ है उसके लेखक का नाम क्या है, ठीक है। आप सभी ने पढ़ा होगा दोपहर का भोजन, तो आपको पता होगा कि उसके जो भी लेखक है उसके नाम, उसका जो है नाम क्या है। आपके सामने ऑप्शन दे रखा है अमरकांत, प्रेमचंद, रांगे राघव या हरिशंकर परसाई परसाई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ए, आपका अमरकांत जी जो है ये इसके लेखक है दोपहर के भोजन के। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा, उसके गले तथा छाती की हड्डियां साफ दिखाई देती थी, ठीक है। मैंने ऐसे भी थोड़े क्वेश्चन लिए जो थोड़े टफ है और आने के चांसेस हो, तो वो क्वेश्चन भी हम इसमें करेंगे। तो उसके गले तथा जो छाती की हड्डियां थी वो साफ दिखाई देती थी, यह किसके बारे में कहा गया? तो स्टोरी पढ़ोगे आप तो आपको पता चल जाएगा। ऑप्शन है आपके प्रमोद, मोहन, रामचंद्र और चंद्रिका प्रसाद। तो प्रमोद जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रमोद जो है आ, उनका सबसे छोटा बेटा होता है। अगर आप स्टोरी पढ़ोगे ये हमेशा बीमार रहता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका आ जाएगा दूसरे का ए, प्रमोद। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। आ, थोड़ा बैकग्राउंड में साउंड आए तो उसको इग्नोर करिएगा, क्योंकि मैं अभी ऐसी जगह हूँ जहाँ पे साउंड जो है बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा है। साथ ही यहाँ पे जो है सॉन्ग बर्थडे पार्टी होगा नियर आसपास, तो उसकी जो साउंड है वो आ रही है, ठीक है। तो उसको आप इग्नोर करना। हमें चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तो तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है, मुंशी जी ने खाना खाने के बाद क्या मांगा था? तो मुंशी जी के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने जो है खाना खाने के बाद क्या मांगा था। दही, लस्सी, चीनी या गुड़। आपके सामने ये चार ऑप्शन है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा डी। डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। जब मुंशी जी ने खाना खा लिया था तब उन्होंने गुड़ मांगा था।
आगे चौथा क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धेश्वरी के परिवार के सभी सदस्य जो है दो रोटी खाकर और रोटी लेने से मना क्यों कर देते थे? तो देखिए इसकी जो इनकी जो फैमिली थी सिद्धेश्वरी, तो इनका एक आ, मैंने बताया आपको छोटा सा परिवार था जिसमें तीन इनके बच्चे थे, साथ ही ये दो थे, ठीक है, पति पत्नी। तो इनकी गरीबी इतनी थी, आप बहुत नीचे कह सकते हो, नीचे तबके के लोग, ठीक है, जहाँ पे उनके अपने पेट भर के खाने के लिए इनके पास नहीं हुआ करता था। जो भी आपकी आर्थिक व्यवस्था थी इनकी बहुत ख़राब थी। तो इसमें क्या होता है स्टोरी में, सिद्धेश्वरी का जो परिवार होता है उसमें सभी सदस्य जो है दो रोटी खाकर जो है और रोटी लेने से मना कर देते थे। क्यों कर देते थे? आपके सामने ऑप्शन है, वह परिवार की स्थिति से परिचित थे, बी कह रहा है उनको खाना अच्छा ही नहीं लगा, सी कह रहा है ए और डी दोनों, और डी है उन्हें पता है कि यदि वह एक और रोटी ले लेंगे तो दूसरा सदस्य भूखा रह जाएगा। तो इसी वजह से जो है वो जो है रोटी दो के बाद नहीं खाते थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और डी, ठीक है। एक तो ये वाली लाइन आपकी, एक ये वाली। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, मुंशी जी अपनी उम्र से बड़े लगते थे, आपके विचार में इसका क्या कारण हो सकता है? मुंशी जी तो जो थे वो अपने उम्र से जो है काफ़ी बड़े लगते थे, ठीक है। इसके बारे में आपके विचार पूछे गए, अधिक धनवान होना है, अधिक मोटा होना, जिम्मेदारियों का बोझ और चिंता, समाज में बड़ा पद मिलना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा सी, ठीक है, जिम्मेदारियों का बोझ तथा चिंता यानी और चिंता, ठीक है, इनके कारण जो है इनकी उम्र जो है बड़ी लगती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छठा क्वेश्चन है आपका, पागल नहीं बड़ा होशियार है, उस जमाने का कोई महात्मा है, यह कथन सिद्धेश्वरी के व्यक्तित्व की किस विशेषता को व्यक्त करता है? परिवार से प्रेम करने वाली, समझदार गृहिणी, घर के सदस्यों में प्रेम बनाए रखने में सक्षम या उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा आपका वो आ जाएगा सी, घर के सदस्यों में क्या है, प्रेम बनाए रखने में सक्षम, तो सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सातवां है आपका, बड़का तो सभी छोटे भाइयों पर जान छिड़कते हैं, इस कथन में बड़का किसे कहा गया है? तो आ, मैंने आपको बताया कि उसके तीन बेटे थे, तो उसमें सबसे बड़े बेटे का नाम जो है आपसे पूछा गया एक तरह से। क्वेश्चन कैसे भी आपसे घुमा सकता है, मंझले ऐसे बोल सकता है, मंझले बेटे का नाम क्या था, ठीक है, सबसे छोटे बेटे का नाम क्या था, तो वो आगे हम क्वेश्चन करेंगे। तो बड़का तो सभी छोटे भाइयों पर जान छिड़कते हैं, इस कथन में बड़का किसे कहा गया है? आपके सामने ऑप्शन है रामचंद्र को, प्रमोद को, मोहन को या मुंशी चंद्रिका को। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका रामचंद्र को जो है कहा गया है। ऑप्शन ए जो है राइट आंसर आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से किस वर्ष जो है अमरकांत जो जी है उनका जन्म हुआ था? ठीक है, अमरकांत जी है उनके जन्म के बारे में पूछा गया किस वर्ष हुआ था, 1915 में, 1925 में, 1935 या 1945 तो अमरकांत जी जो है लेखक है, आपको मैंने ऊपर बताया कि ये दोपहर का जो भोजन है उसके लेखक अमरकांत जी है, ठीक है। इसके बारे में और भी कई सारी चीज़ें आ सकती है कि इनका जन्म कौन से राज्य में हुआ, तो आपको ये भी ज़रूर पढ़ लेना है, जैसे यूपी में हुआ, ठीक है, तो ये सब आपको एक बार ज़रूर देख लेना है। इसका जो राइट आंसर आ जाएगा आपका कि इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था 1925 में, बी ऑप्शन जो है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलते आगे की तरफ क्वेश्चन नंबर नौ पर। तो क्वेश्चन नंबर नौ है, अमरकांत जी किस युग के प्रसिद्ध कहानीकार है? आपके सामने ऑप्शन है भारतेंदु युग के है, द्विवेदी युग के है, ठीक है, प्रेमचंद युग के है या नई कहानी आंदोलन के। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अमरकांत जी जो है वो नई नई कहानी आंदोलन के जो है प्रसिद्ध कहानीकार है। आगे चलते हैं अगले दसवें क्वेश्चन की तरफ। dophar ka bhojan कहानी में किस वर्ग का चित्रण किया गया है? तो मैंने आपको बताया कौन सा वर्ग जो है इसमें दर्शाया गया है इस चैप्टर में, तो वो है निम्न मध्यम वर्ग। राइट आंसर आपका सी आ जाएगा, ठीक है, निम्न मध्यम वर्ग की जो है बात की गई है इस चैप्टर में। चलते आगे की तरफ क्वेश्चन नंबर ग्यारह, dophar ka bhojan कहानी में मुख्य पात्र कौन है? तो सबसे मुख्य पात्र कौन है स्टोरी में पूछा गया है dophar ka bhojan, इसमें सबसे मुख्य पात्र कौन है? आपके सामने ऑप्शन है सिद्धेश्वरी, रामचंद्र, मोहन या मुंशी जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिद्धेश्वरी, ए। सिद्धेश्वरी जो है वही जो है पूरा घर चलाती है, एक तरह से आप कह सकते हो स्टोरी का जो मुख्य पात्र है वो सिद्धेश्वरी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते, क्वेश्चन नंबर बारहवां है, रामचंद्र इनमें से कौन सा काम कर रहा है? ठीक है, रामचंद्र के बारे में पूछा गया इनमें से कौन सा काम कर रहा है, मोटर मैकेनिक का, प्रूफ रीडर का, लेखक का या खिलाड़ी का। तो वो काम कर रहा है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, प्रूफ रीडर का जो है वो काम कर रहा है। क्वेश्चन नंबर तेरह पे देखते हैं, dophar ka bhojan कहानी में कौन सा पात्र बीमार है? तो स्टोरी पढ़ोगे तो मैंने ऊपर भी बताया, और आप अगर स्टोरी आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा जो सबसे छोटा बेटा होता है उनका वो हमेशा बीमार रहता है। तो पूछा गया सबसे बेटे का नाम आपको याद होगा तो ये भी पता चल जाएगा, या आपने चैप्टर पढ़ा हो तो इजीली आप कर लोगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा इसका आ, जो dophar ka bhojan कहानी में कौन सा पात्र जो है वो बीमार है। प्रमोद जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्रमोद जो है ये बीमार रहता है हमेशा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, इस कहानी में मुख्य समस्या क्या है? तो इस कहा आपने जो स्टोरी पढ़ी है कि इस कहानी में जो है दोपहर के भोजन कहानी में मुख्य समस्या क्या है, तो बेरोजगारी है, बीमारी है, शोषण है या पुनर्वास है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, लेकिन इसमें से जो निकल के आता है राइट आंसर वो आ जाता है ए, बेरोजगारी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धेश्वरी के झूठ बोलने के पीछे क्या मंशा थी?
आपके सामने ये ऑप्शन है, सिद्धेश्वरी जो है उनके झूठ बोलने के पीछे क्या मंशा थी? पहला है, अपने बेटे को जो है भ्रमित करना चाहती थी, सेखी बघार रही थी, बघार रही है, अपना स्वार्थ साधना चाहती थी या अपने परिवार में सद्भाव बनाए रखना चाहती थी। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा अपने परिवार में क्या है, सद्भाव बनाए रखना चाहती थी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, दोपहर का भोजन में मूल स्वर जो है क्या है? दोपहर के भोजन में मूल स्वर क्या है? ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आपको समझ नहीं आएंगे, लेकिन आप ऑप्शन देखोगे ना तो एक बार आपको समझ आने लग जाएगा। तो समाज में व्याप्त आर्थिक विषमता, शोषण के विरुद्ध जंग, वर्ग संघर्ष या श्रमिक संघर्ष। तो इसका जो राइट आंसर निकल के आएगा, समाज में क्या है, व्याप्त आर्थिक विषमता। ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलते क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। निम्न में से किसने दोपहर का भोजन बनाया था? इनमें से किसने जो है दोपहर का भोजन बनाया था? आपने जो मेन कैरेक्टर है इसका वही जो है एक लेडीज़ है जो है सिद्धेश्वरी, तो वही एक खाना बनाएगी। और नॉर्मली सी बात है, सिद्धेश्वरी ने जो है खाना बनाया था। सत्रहवें का राइट आंसर जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा बी। आगे चलते, रामचंद्र सिद्धेश्वरी का कौन सा बेटा था? तो रामचंद्र जो था वो सिद्धेश्वरी का कौन सा बेटा था? बड़ा बेटा था, मंझला बेटा था, छोटा बेटा था या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र जो था उसका बड़ा बेटा था। तो ए ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। मोहन की उम्र कितनी थी? तो उम्र जो है ये भी ले लिया क्वेश्चन आपसे, उम्र कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, तो हमने ऐसे भी क्वेश्चन ले लिए कि तीनों बेटे के उम्र ले लिए, तीनों की पढ़ाई भी ले रखी है, आगे देखेंगे वो। तो मोहन की उम्र जो है वो कितनी है पूछा गया आपसे, आपके सामने ऑप्शन है बीस वर्ष, अठारह वर्ष, सोलह वर्ष या बारह वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो है अठारह वर्ष का। तो बी ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। मुंशी चंद्रिका प्रसाद कौन थे? आपके सामने ऑप्शन है ये। मुंशी जो चंद्रिका प्रसाद है वो कौन थे? रामचंद्र का दोस्त, सिद्धेश्वरी का पति, सिद्धेश्वरी का पड़ोसी या सिद्धेश्वरी का रिश्तेदार। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सिद्धेश्वरी का जो पति है वो मुंशी चंद्रिका प्रसाद जी थे। ठीक है, तो ये थे मुंशी चंद्रिका प्रसाद जी और सिद्धेश्वरी और इनके तीन बेटे। ठीक है, इन्हीं के ऊपर जो है कि स्टोरी है। गरीब, आप कह सकते हो गरीबी का विस्तार किया गया उस कहानी में, किस तरह से गरीब जो है अपना जो घर है वो चलाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, चंद्रिका प्रसाद कौन से पद पर कार्यरत थे? आपके सामने ऑप्शन है, मैनेजर थे, अध्यक्ष के थे, क्लर्क के थे पद पर या चपरासी के थे। तो चंद्रिका जो प्रसाद थे वो क्लर्क के पद पर थे, कार्यरत थे। तो ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, मोहन कौन सी कक्षा में पढ़ता था? तो मोहन के बारे में कहा गया है मोहन कौन सी कक्षा में जो है पढ़ता था। आपके सामने ऑप्शन है दसवीं कक्षा, बारहवीं कक्षा, नौवीं कक्षा या आठवीं कक्षा। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ए, दसवीं कक्षा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोहन जो है दसवीं कक्षा में पढ़ता था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रामचंद्र की उम्र कितनी थी? रामचंद्र की अब उम्र जो है रामचंद्र की पूछी गई है, ये सबसे बड़ा बेटा था उसका, ठीक है, सिद्धेश्वरी का। तो इसका जो उम्र है वो कितने वर्ष हो जाएगी? 21 वर्ष। यहाँ मैंने राइट आंसर ही लिख रखा है, बोल्ड कर रखा है, ठीक है, 21 वर्ष इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, सिद्धेश्वरी के सबसे छोटे लड़के की उम्र कितनी थी? सिद्धेश्वरी का जो सबसे छोटा लड़का था उसकी उम्र पूछी गई है, वो कितनी थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका छः साल। छः साल जो है सबसे छोटे बेटे की उम्र थी, सी ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। आगे चलते अगला क्वेश्चन है, दोपहर का भोजन पाठ में किसकी शादी तय हो गई थी? तो इस चैप्टर में जो है किसी की शादी तय हो गई थी, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो मोहन की हो गई थी, चंद्रिका प्रसाद की हो गई थी, रामचंद्र की हो गई थी या गंगा शरण बाबू की लड़की की। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका, वो हो जाएगा आपका डी, गंगा शरण बाबू की लड़की की जो है इस इनकी जो है शादी तय हो गई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मुंशी की जी की तबीयत किससे खरा, मुंशी जी की तबीयत किससे ऊब गई थी? ठीक है, ऊब गई थी, ठीक है, ये हटा दो आप। तो ऊब गई थी किससे? अन्न से ऊब गई थी, नमकीन से, उपरोक्त दोनों या चावल दाल से। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका सी, ठीक है। आप जानते हो एक परिवार में जब खा, खाना कम हो तो वो कहते आ, कम कम ले लेते, ठीक है, बिना बोले, या कहते कि मेरा पेट भर, भरा हुआ है मैं नहीं खाऊंगा। तो ऐसी जो है ये रियल में इनकी वो नहीं है ऊब गई थी जैसे मेरा मेरा मन भर भर गया जो नमकीन खाने से मैं नहीं खा रहा, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं थी, खाने का सबके सबका मन होता है, लेकिन वो झूठ बोलते थे कि मेरा मन नहीं करा, मैं इससे जो है पक खा खा कर पक गया हूँ, ऐसी सारे जो है शब्द जो है यूज़ करते थे वो, ठीक है। तो उपरोक्त दोनों जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन पे आते हैं, मुंशी जी रामचंद्र और मोहन के खाना खाने के बाद थाली में कितनी जो रोटियां है वो बच गई थी, ठीक है। मुंशी जी और मुंशी जी रामचंद्र और मोहन के खाना खाने के बाद जो है थाली में कितनी रोटियां बच गई थी? दो रोटी, एक रोटी, चार रोटी या पांच रोटी। तो यहाँ आप देखोगे कि टोटल परिवार में सदस्य जो है पाँच है, जिसमें से तीन ने खाना खा लिया है, ठीक है, बचे दो और बचता है रोटी एक, ठीक है, ऑप्शन बी। तो एक रोटी में इन दोनों को खाना है, ऑप्शन जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सिद्धेश्वरी किसको बहुत होशियार बताती है? तो सिद्धेश्वरी जो है किसको बहुत होशियार बताती है? ए मोहन को, बी है रामचंद्र को, सी है प्रमोद को या डी है चंद्रिका प्रसाद को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा रामचंद्र को। ये जो है बहुत होशियार बताती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नाइन, प्रमोद खा क्या खाने के लिए जिद पकड़ रखी थी? प्रमोद ने जो है क्या खाने के लिए जिद पकड़ रखी थी? रोटी, जो कि सबसे छोटा बेटा था प्रमोद, तो उसने कौन सी जिद पकड़ रखी थी क्या खाने की? रोटी, रेवड़ी, सब्जी या नमकीन? तो इसने ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा आपका, रेवड़ी खाने के लिए जो है इसने जिद पकड़ रखी थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं, अमरकांत जी का वास्तविक नाम क्या है? आप अगर आ, जीवन परिचय में देखोगे तो अमरकांत जी का जो है वास्तविक नाम भी दे रखा है, ठीक है। तो आप, मैंने ये खुद ही बनाया ऑप्शन, ठीक है। तो मोहन है राइट आंसर, प्रमोद है, श्री राम वर्मा है, या इनमें से कोई नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका श्री राम वर्मा, जो कि इनका आप वास्तविक नाम कह सकते हो, वास्तविक नाम है, रियल नेम, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता था, इसीलिए मैंने ये भी ले लिया, ठीक है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। ये थर्टी क्वेश्चन मैंने निकाले हैं इस चैप्टर से। आई होप कि आपको ईजिली जो है, अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लगे होंगे। तो ये था आज का ये वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, और आगे जो है आपका चैप्टर थ्री, ठीक है, वो भी जल्दी आएगा। तो मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।